C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक दस, pakayein खाएँ, सफ़ा नंबर इकसठ। इस सफ़े पर मुख्तलिफ़ खाना पकाने के बर्तनों की तस्वीरें दी गई हैं। कड़ाही, पतीली, तवा, प्रेशर कुकर, फ्राइंग पैन, कफगीर, पलटा, करछी और बहुत सी रकाबियाँ और प्लेटें। इन सभी बर्तनों पर कई नुक्ते भी दिए गए हैं। तस्वीर में जिन खानों में नुक्ते लगे हुए हैं, उन खानों में रंग भरो। क्या क्या उभर कर आया। यहाँ आपके जवाबात के लिए जगह दी गई है। सफ़ा नंबर बासठ। तुमने तस्वीर में खाना पकाने के कई बर्तन देख लिए होंगे। क्या तुम्हारे घर में उनके अलावा कुछ और बर्तनों का भी इस्तेमाल होता है? वो कौन-कौन से बर्तन हैं? जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। बर्तन किन किन चीज़ों से बने होते हैं? अपने बुज़ुर्गों से मालूम करो कि पहले किस तरह के बर्तन ज़्यादा काम में आते थे, वो किस चीज़ के बने होते थे। हम खाने की हर चीज़ को पकाकर नहीं खाते। मालूम करो कि हम किन चीज़ों को kaccha खाते हैं और किन चीज़ों को पकाकर। किन चीज़ों को kaccha या पकाकर दोनों तरह से खाया जाता है। दिए गए टेबल में भरो। यहाँ एक टेबल दी गई है जिसके तीन मुख्तलिफ उन्वान हैं। पहला कॉलम, कच्ची खाई जाने वाली चीज़ें। दूसरा कॉलम, पकाकर खाई जाने वाली चीज़ें। तीसरा कॉलम, कच्ची और पकाकर खाई जाने वाली चीज़ें। जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। सफ़ा नंबर तिरसठ। तुमने बावर्ची खाने में या कहीं और रोटी बनते देखी है? इसके लिए कई काम करने पड़ते हैं। आटे को बर्तन में निकालना, उसे गूंधना, आटे के छोटे-छोटे पेड़े बनाना, पेड़े को बेलना और फिर सेकना। इतने सारे काम करने के बाद रोटी तुम्हारी प्लेट में आती है। अब तुम बावर्ची खाने में जाकर किसी एक चीज़ को पकते हुए देखो, उसे पकाने के लिए क्या-क्या किया गया, तरतीब वार लिखो।
पकाई जाने वाली चीज़ का नाम लिखना मत भूलना। अपने कुछ साथियों की कापियाँ देखो। ग्रुप में इस पर बातचीत करो। चीज़ का नाम। यहाँ एक से लेकर छः तक खाने दिए गए हैं, जहाँ आप अपने जवाबात दर्ज कर सकते हैं। तुमने देखा कि खाने की चीज़ें तरह तरह से पकाई जाती हैं। कोई सेक कर तो कोई तल कर। किसी को भूनते हैं तो किसी को भाप में पकाते हैं। पकाने के दिए गए तरीके के सामने दो दो चीज़ों के नाम लिखो, जो उस तरीके से पकाई जाती हैं। इस फहरिस्त में कुछ और तरीके जोड़ो और उनकी मिसालें भी लिखो। पहला कॉलम, पकाने का तरीका। दूसरा कॉलम, चीज़ों के नाम। पहला कॉलम, पकाने का तरीका। भून कर उबाल कर तलकर सेक कर। बच्चे अपनी मालूमात में इजाफा करने के लिए घर के लोगों से बातचीत कर सकते हैं। इससे उनमें ये समझ पैदा होगी कि उस्ताद के अलावा और लोग भी मालूमात में इजाफा करने का ज़रिया बन सकते हैं। सफ़ा नंबर चौंसठ। तुम्हारे घर में खाना बनाने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? उसकी तस्वीर कॉपी में बनाओ और उसका नाम लिखो। नीचे दी गई तस्वीरों को पहचान कर उनके नाम लिखो। उनको जलाने में किस ईंधन का इस्तेमाल होता है, तस्वीर को फहरिस्त में से सही जवाब से लाइन के ज़रिए जोड़ो। मिलान एक से ज़्यादा चीज़ों से भी हो सकता है। इस सफ़े पर छह मुख्तलिफ़ खाना बनाने के चूल्हे दिखाए गए हैं। बाईं तरफ़ मिट्टी का चूल्हा, अंगीठी, एलपीजी सिलेंडर और उसका चूल्हा, दाईं तरफ़ सोलर कुकर, स्टोव और हीटर की तस्वीर है। इन तस्वीर के बीच में ईंधनों के नाम दिए गए हैं। मिट्टी का तेल, कोयला, बिजली, गैस, धूप, लकड़ी, उपले। खाना पकाने के अलग अलग तरीक़ों के बारे में बच्चों के तजुर्बात दिलचस्प हो सकते हैं। घरों में इस्तेमाल किए जाने वाले ईंधन से माहौल पर क्या असर पड़ता है, इस पर भी गुफ्तगू की जा सकती है। सफ़ा नंबर पैंसठ। बनाएँ और खाएँ।
साबुत मूंग को पानी में रात भर भिगो दें। सुबह उन्हें गीले कपड़े में लपेटें और ढककर किसी बर्तन में रखें। एक दिन बाद उसे खोलकर देखें। क्या उनमें कुछ फ़र्क दिखाई देता है? मूंग को धोकर उनमें कुछ कटी हुई प्याज, टमाटर, नमक और लीमू का रस मिलाओ। क्लास में मिल बांटकर खाओ। ऐसी और कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें तुम बगैर पकाए तैयार कर सकते हो? नीचे उनके नाम और पकाने के तरीके भी लिखो। नीचे एक मिसाल दी गई है। नंबर एक, लीमू का शरबत। पानी में शक्कर घोलना, लीमू का अर्क डालना, छानना, लीमू का शरबत तैयार है। दो और तीन, यहाँ खाली जगह दी गई है जहाँ आप अपने जवाबात दर्ज कर सकते हैं। बच्चों को मिलजुल कर खाने की चीज़ें बनाने में मज़ा आता है। वो अपने रहन सहन, माहौल और आसानी से दस्तयाब चीज़ों के मुताबिक कुछ चीज़ें बना सकते हैं। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का दसवां सबक पकाएँ, खाएँ, यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.